थी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि royalenfield की गाड़ी ऐसा भी करेगी भाई। तो दोस्तों, आप लोगों के सामने खड़ी है royalenfield की तरफ से आने वाली Classic reborn 350, जिसका आज हम करने वाले हैं review. मतलब दो साल का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा गाइस मैं कि मैंने इस गाड़ी को लेने के बाद जो भी मुझे मतलब दो साल में क्या एक्सपीरियंस रहा है मेरा, इस गाड़ी से मुझे क्या दिक्कतें आई हैं, क्या दिक्कतें नहीं आई हैं, इस गाड़ी को लेने के बाद मुझे कहाँ कहाँ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है, मतलब ऑफ रोडिंग हो गया या हाईवे हो गया या सिटी हो गया, जहां जहां भाई मुझे प्रॉब्लम आई है ना, मैं आज इस गाड़ी से आपको review बताऊंगा भाई। पूरे यूट्यूब चैनल में भाई किसी ने नहीं बताया होगा दो साल का एक्सपीरियंस अपना। कई लोगों ने तो भाई review तो डाल दिया होगा इस, इस गाड़ी का, पर भाई वो लेते वक्त ये दो या तीन महीने का ही review डालते हैं भाई। दो या तीन महीने में आदमी को क्या ही पता लगेगा गाड़ी में कि उसकी गाड़ी में क्या कमी है क्या नहीं। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको कि मैं इस गाड़ी को लेने के बाद सेटिस्फाई हूँ या नहीं, आप लोगों को भी गाइस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो गाइस वीडियो पूरा देखना, तभी आपको पता लगेगा कि ये गाड़ी आप लोगों के लिए सही है या नहीं है। भाई वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि कई कई जगह मैं ऐसे ऐसे पॉइंट बताऊंगा ना भाई, सुन के एकदम आपके कानों से ना खून निकल आएगा भाई। इतनी गंदी गंदी चीजें भी बताऊंगा मैं इस गाड़ी में कि मुझे ये दो साल में कहाँ कहाँ फेस करना पड़ा भाई। तो चलो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए। तो दोस्तों मैं reborn राइडर आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel reborn rider 350 में। तो गाइस आज हम करने वाले हैं royalenfield की तरफ से आने वाली stealth black classic 350 reborn का टू ईयर ownership review। तो गाइस वीडियो पूरी देखना, क्योंकि मैं इसमें आपको आठ से नौ पॉइंट ऐसे बताऊंगा भाई जिससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए गाइस। तो दोस्तों ये हमारी खड़ी है classic 350 reborn। सबसे पहले मैं बात करूंगा इस, इसके लेने के टाइम पे, मतलब जब मैंने ये गाड़ी भाई ली थी। मैं आपको एक चीज बता दूं भाई कि कंपनी में जब आप जाओगे ना भाई, मतलब चाहे कोई सी भी कंपनी में जाओ, जो सेल्समैन होता है ना भाई, वो एक नंबर आपको पढ़ाएगा भाई कि ये गाड़ी सर अच्छी है, वो गाड़ी अच्छी है। जिनकी भाई उनकी सेल निकालनी होती है ना भाई जिस गाड़ी की, उस गाड़ी की वो भाई इतनी अच्छे से तारीफ करेंगे कि पूछो मत। पर भाई डिसीजन आपको लेना होता है तो घर से ही चेक करके जाओ। अच्छा जिन भाइयों को पता है नहीं है गाड़ियों के बारे में, तो भाई यूट्यूब इतना बड़ा दे रखा है और गूगल भी भाई इतना बड़ा दे रखा है, तो भाई वहां से जाके पहले गाड़ियों के बारे में सर्च कर लो, उसके बाद ही भाई गाड़ी लिया करो। जब ये गाड़ी भाई ट्रेंडिंग में चल रही थी ना, उस वजह से मैंने ली थी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि royalenfield की गाड़ी ऐसा भी करेगी भाई। भाई जितने इस गाड़ी के लुक्स प्यारे हैं ना भाई, उतने ही इस गाड़ी के डिसएडवांटेज है। तो दोस्तों मैं बता दूं आप लोगों को, जब मैंने इसकी डिलीवरी ली थी ना गाइस, तब से मुझे आज तक मतलब इसको गाड़ी लिए हुए दो साल हो गए हैं। मैं एक बार आप लोगों को ना पहले मीटर चेक करा देता हूँ कि भाई ये गाड़ी चली कितनी है। तो दो साल में भाई, अच्छा आप लोगों को यकीन नहीं होता ना ये दो साल पुरानी है, तो भाई एक वीडियो देख लेना, मेरे यूट्यूब चैनल पे ही पड़ी होगी, एक साल पुरानी दो साल पुरानी एक वीडियो पड़ी होगी, वहां आपको पता लग जाएगा कि ये दो साल पुरानी है या नहीं है। तो एक बार मैं आपको चेक कराता हूँ पहले कि ये गाड़ी चली कितना है। ये देख सकते हो गाइस, चेक करो ये गाड़ी चली कितना है, सात हजार नौ सौ तिरासी किलोमीटर गाइस चली है ये। तो अब भाई आप मुझे बताओ, दो साल में इतना चलने के बाद भी अच्छा मुझे ऐसी फेस करनी पड़ेगी भाई, मतलब जो royalenfield लवर है भाई उन लोगों के लिए क्या कहूँ मैं। तो भाई वो कहीं ना कहीं इस गाड़ी को लेने के बाद ना भाई नाखुश भी हो सकते हैं, क्योंकि भाई आदमी पैसा खर्चा कर रहा है यार, पैसा खर्चा कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो सेटिस्फाई भी होना चाहिए अपनी चीज लेने के बाद। अच्छा वो सेटिस्फाई नहीं हो रहा है तो भाई लेने का क्या ही फायदा है इतनी महंगी गाड़ी लेने का। तो गाइस मैं इसकी मेन एसेसरीज की बात करूँ तो मुझे मिला था इसमें भाई एक हेलमेट, मतलब जो royalenfield की तरफ से सबको पता होगा एक ब्लैक कलर का हेलमेट आता है भाई, उसकी क्वालिटी मैं बताऊंगा ना भाई वो इतनी गंदी होती है, एक तो वो भाई फिट नहीं आता है भाई, हर किसी के साइज का वो हेलमेट नहीं आता है। तो भाई उस हेलमेट को ना देकर ना, अच्छा भाई देना ही है ना हेलमेट तो एक अच्छा हेलमेट दो, और अच्छा हेलमेट नहीं दे सकते हो तो भाई हेलमेट मत दो, नाम के लिए मत दो खाली बस। और मैं बात करूँ भाई कि इस गाड़ी में देख रहे हो मतलब वैसे तो आपको लगेगा कि कोई भी कमी नहीं है भाई मॉडिफिकेशन कराने के बाद देख रहे हो। अच्छा जब आप गाड़ी लोगे ना भाई तो इसमें कई सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो मिसिंग होगा, जैसे आपका लेग गार्ड हो गया। तो लेग गार्ड का तो चलो नॉर्मल सी बात है कि लेग गार्ड चलो वो नहीं लगा के देते हैं, कोई बात नहीं। लेग गार्ड का क्या होता है, अपनी अपनी पसंद होती है भाई, कोई कैसा लगाना चाहता है, कोई कैसा लगाना चाहता है। तो लेग गार्ड तो वो चलो अपनी कंपनी अपनी तरफ़ से लगा के देती है। पर भाई जो एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, जो कंपनी को लगा के देना चाहिए, मैं वो बताता हूँ आपको, वो है इसका समगार्ड। समगार्ड एक ऐसा पार्ट है ना गाड़ी का, जो कंपनी को साथ में ही लगा के देना चाहिए। तो ये कोई एक ऐसी एसेसरीज नहीं है या कोई मॉडिफिकेशन का पार्ट नहीं है कि हमें अलग से बाज़ार से लगवाना होता है। भाई ये मार्केट में मिलता भी नहीं है इतनी आसानी से ओरिजिनल। तो भाई कंपनी को, और ये होता भी भाई एक ही साइज़ का है, तो ऐसा तो है नहीं कि हर गाड़ी का अपना अपना समगार्ड आता है। तो भाई गाड़ी तो एक ही है ना, मॉडल इसके भले अलग आते हो, पर भाई समगार्ड जो क्लासिक के आते हैं भाई वो सारे एक ही होते हैं। तो भाई कहीं ना कहीं ना कंपनी को समगार्ड तो लगा के देना चाहिए भाई। और मैं भाई एक बात और बता देता हूँ, ये समगार्ड लगाया क्यों जाता है। जैसे कि अभी आप देख रहे हो नीचे से कितनी मिट्टी निकल रखी है, तो गाइस देख रहे हो जैसे ये टायर है ना, टायर के वहाँ से पत्थर उड़ के आता है। अब जैसे मान लो अचानक से कोई पत्थर इतनी तेज़ी में, आपको पता है टायर से निकला हुआ पत्थर कितनी स्पीड में निकलता है भाई, वो सीधा ना सीधा इंजन पे जाके लगता है। तो कहीं ना कहीं हमारा इंजन डैमेज हो जाता है भाई, मैंने कई कई वीडियो में देखा है। तो कहीं ना कहीं कंपनी को ना इतना तो देना ही चाहिए कि भाई एक समगार्ड तो लगा के देना चाहिए, क्योंकि हर कोई इसको लगाता नहीं है, याद नहीं रखता है, कंपनी बताती भी नहीं है कि आपको समगार्ड लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। जब मैंने लिया था ना गाइस, मुझे कंपनी वालों ने बिल्कुल नहीं बताया था, मुझे बहुत टाइम बाद, मतलब लगा लो एक दो हफ़्ते बाद पता लगा था कि गाड़ी में कुछ समगार्ड नाम की भी कोई चीज आती है जो इसमें लगानी पड़ती है, जिससे कि हमारा इंजन प्रोटेक्ट रहे। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अच्छा आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस गाड़ी को थोड़ा स्पीड में भी भगा लूँगा या स्पीड, मतलब जैसे लोग होते हैं ना जो सोचते हैं हम ऑफ रोडिंग भी कर लेंगे और स्पीड में भी भगा लेंगे, तो भाई ये कहीं ना कहीं आपका मिथ है और गलत फैमिली है आप लोगों की। तो भाई ये जो गाड़ी है ना ये भागती बिल्कुल नहीं है, मैं पहले बता रहा हूँ, वन ट्वेंटी की स्पीड से ज्यादा ऊपर जाती नहीं है। हाँ ये है कि कहीं ना कहीं मैंने मॉडिफिकेशन करा रखी है और इसमें देख सकते हो इतना हैवी लेग गार्ड लगवा रखा है और ऊपर से नीचे से सम गार्ड लगवा रखा है, हैंडल मिरर लगवा रखे हैं, तो कहीं ना मैंने इस गाड़ी को भारी बना रखा है, उस वजह से भी ये भागती नहीं है, वन ट्वेंटी तक ही जाती है। और लोगों की भी वीडियो देखोगे यूट्यूब पे जाके तो वहाँ भी देखोगे तो ज्यादा से ज्यादा ये वन ट्वेंटी तक ही जाती है, उससे ऊपर भाई जाती नहीं है। तो ये भाई कहीं ना कहीं आप लोग देख के लेना। अच्छा आप लोग स्पीड के मामले से ले रहे होगे तो भाई ये बिल्कुल गाड़ी में सजेस्ट नहीं करूँगा आपको। पहले वाली क्लासिक आती थी वो भी वन ट्वेंटी जाती थी। अच्छा ये वाली क्लासिक अच्छा इनने अपडेट करी थी कंपनी ने, रिबॉन डाला है भाई, रिबॉन नाम रखा हुआ है गाड़ी का, तो भाई उनको ना थोड़ा स्पीड में भी इंप्रूवमेंट कर देनी थी। अच्छा पुरानी वाली क्लासिक 120 जाती है तो ये कहीं ना कहीं 130 तक तो भाई जानी चाहिए थी। तो दोस्तों अभी जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि मॉडिफिकेशन कराने के बाद जैसे कि लेग गार्ड हो गया या सम गार्ड हो गया या और ऐसा कोई पार्ट हो गया जिससे आपकी गाड़ी हैवी बनती है, तो भाई इससे कहीं ना कहीं आपको डिसएडवांटेज होने वाला है कि आपको इस गाड़ी में पिकअप का फर्क पड़ेगा भाई। पिकअप जो होगा ना भाई गाड़ी का वो बहुत गंदा पड़ेगा। इस वीडियो में भी मैं, अच्छा इस पॉइंट पे भी आपको यकीन ना हो तो मैंने एक ड्रैग बनाई हुई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करो, इससे एक ड्रैग करी थी मैंने स्टैंडर्ड से, तो भाई पिकअप में भी उतना जल्दी नहीं निकल पाएगी। अच्छा आप इतना हैवी बनवा लेते हो जिस तरीके से मैंने बनवाई है। तो गाइस अब मैं बात करता हूँ इसके सिटिंग पोस्चर की।
मतलब किस तरीके का इसमें सिटिंग पोस्चर मिलता है, कमर दर्द होती है या नहीं होती है। भाई मतलब एक चीज़ तो चलो royal enfield की बहुत अच्छी है कि इसमें कंफर्टेबल बहुत होता है भाई। इस गाड़ी को चलाते टाइम ना जो आपको कंफर्टेबल मिलेगा वो हो सकता है किसी और गाड़ी में ना मिले। जैसे आपकी जो स्पोर्ट्स गाड़ियाँ होती है उनमें तो आपकी कमर की बैंड बच जानी है, पर यह है कि royal enfield क्रूजर बाइक है तो उस वजह से इसमें दिक्कत तो नहीं आती है भाई कमर में। पर हाँ गाइस एक प्रॉब्लम है, जैसे कि जो कम वेट के लोग होते हैं ना, जैसे कि आपका फिफ्टी के अराउंड लोग होते हैं, जो आजकल के अडल्ट जनरेशन आप देख रहे हो, आजकल के जो बॉयज़ हैं गाइस जैसे कि अठारह उन्नीस साल के, तो भाई वो लोग भी ये गाड़ी लेते हैं। और भाई उनका जो वेट होता है ना, किसी किसी भाई लोगों का ना वेट होता है पचास के आसपास वेट होता है, तो भाई उन लोगों के लिए ना ये गाड़ी बहुत हैवी होने वाली है भाई, कि इसका जो वेट है वो पहले की जो क्लासिक आती थी और पहले की जो स्टैंडर्ड आती थी भाई उससे तो लाख गुना ज्यादा है। टैंक फुल कराने के बाद आप इस गाड़ी को आगे पीछे करने में ना दम निकल जाती है भाई, ये लगा लो, क्योंकि भाई ये ऑलरेडी ऊपर से इतना भारी है और टैंक फुल कराने के बाद इसका वेट बढ़ जाता है। तो भाई अच्छा आपका वेट कम है तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, अच्छा आपका वेट कम है तो ये गाड़ी आप लो। माउंटेन्स में भी मैंने इसको गाड़ी को चलाया है तो भाई माउंटेन्स में तो काफी अच्छा रिस्पॉन्स दिया है इस गाड़ी ने। कहीं भी आपका, आपको कहीं भी ऐसा फील नहीं आएगा गाइस कि आपकी गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही है या चढ़ नहीं रही है, पहाड़ पे चढ़ाई है तो आपकी गाड़ी चढ़ नहीं रही है, भाई ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता है इसमें। ये इसका एक बहुत अच्छा पॉइंट है कि ये पहाड़ के हिसाब से भाई बहुत बढ़िया गाड़ी है पहाड़ में। और ऑफ रोडिंग में भाई मैंने इससे ऑफ रोडिंग भी करी है गाइस, तो ये लगा लो ऑफ रोडिंग में भी नहीं ये धसती नहीं है जल्दी। ऑफ रोडिंग के मामले में तो देखो भाई किंग है, मतलब ये लगा लो, वो आप लोगों को भी पता होगा कि ऑफ रोडिंग में ये कितना अच्छा परफॉर्मेंस करती है या नहीं करती है। अब भाई ऐसा बोल रहा हूँ तो कहीं आप लोग ऑफ रोडिंग चेक करने मत चले जाना, ये पता लग रहा है कहीं भी आपने मिट्टी कीचड़ में भाई कहीं गुजर दी गाड़ी और ऑफ रोडिंग इसकी चेक कर रहे हो। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके माइलेज की। भाई माइलेज जो देखोगे आप, हाईवे हो गया या सिटी हो गया, सिटी में आप देखोगे तो लगभग लगभग ये तीस बत्तीस तक का माइलेज देती है। और हाईवे की बात करूँगा इस तो हाईवे पे तो ये चालीस का माइलेज देती है। अच्छा आपको यकीन नहीं होता कि Classic reborn मतलब आपको चालीस का माइलेज दे सकती है, तो भाई मैंने यूट्यूब पे वीडियो बना रखी है, आप लोग जाओ डिस्क्रिप्शन में भी पड़ा होगा लिंक, वहाँ जाके चेक कर लेना। चालीस का माइलेज तो भाई ये आराम से दे देती है हाईवे पे। माइलेज से तो रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं है गाइस मुझे इसमें, माइलेज तो चलो गाड़ी अच्छा ही देती है। हाँ बट एक चीज मैं आपको बता दूँ कि इसका जो माइलेज का जो इंडिकेटर है, जो आप देख सकते हो यहाँ पर जो टैंक का जो वो आता है इंडिकेटर आता है आपका फ्यूल का, जिसको ये वाला जो फ्यूल इंडिकेटर आता है, ये भाई कहीं ना कहीं बहुत दिक्कत देता है, आपको कंफर्म नहीं बताता है ये आपकी गाड़ी में कितना पेट्रोल है। जैसे मान लो आपके यहाँ पर अभी ये एक डंडा ब्लिंक कर रहा है, क्या पता मैं गाड़ी जब चलाने के लिए जाऊँगा तो यहाँ पर दो डंडे हो जाएँगे, कहीं गाड़ी अच्छा स्टैंड पर लगा दूँगा सिंगल स्टैंड पे तो गाड़ी के तीन डंडे हो जाते हैं। तो भाई ये कहीं ना कहीं कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग में भाई ये बहुत बड़ा इशू है कि भाई मीटर एग्जैक्ट बताता नहीं है, तो भाई ऐसे कंफर्म पता कैसे लगेगा हमें कि गाड़ी में एग्जैक्ट कितना तेल है। तो भाई इससे अच्छा तो मीटर आपको देना ही नहीं चाहिए था पेट्रोल का। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके लुक्स की। तो लुक जो होता है ना भाई वो अपने अपने पसंद की बात होती है कि आपको किस तरीके का लुक्स पसंद है। जैसे कि गाइस मुझे इस टाइप का लुक्स पसंद है, जैसे मैंने हैंडल मिरर लगवा रखे हैं, तो भाई कई लोगों को ये हैंडल मिरर पसंद भी है और कई लोगों को ये हैंडल मिरर पसंद नहीं भी है। तो भाई एक बार मैं पूरा दिखाता हूँ आपको इसके लुक्स, देख सकते हो।
कई कई कलर्स में इसके वेरिएंट आते हैं। तो भाई, पर जो ये वाला लुक है ना, ये वाला जो कलर है भाई, ये सबसे ज़्यादा डिमांडिंग में रहता है और सबसे ज़्यादा बिकने वाला कलर है भाई ये। तो मैं भी इसके लुक्स पे ही मर गया था। लुक्स पे जो मर जाता है, वो बाकी चीज़ें नहीं देख पाता है भाई, यही दिक्कत होती है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके नाइट विजन की। मतलब जब जो राइडर नाइट में गाड़ी चलाते हैं तो भाई उन लोगों के लिए ये गाड़ी सही है या नहीं है, वो मैं अभी बताता हूँ आपको। भाई इसकी जो हेडलाइट देख रहे हो ना आप, ये भाई कहीं ना कहीं बहुत गलत हेडलाइट दे रखी है, क्योंकि भाई जब ये रात में हम जलाते हैं ना तो भाई इतना क्लियर विजन नहीं होता है जिस हिसाब से हमको विजन चाहिए। भाई एक्स्ट्रा लाइट लगवानी पड़ती है, तब जाके हमें नाइट विजन मिलता है। भाई अच्छा हमें ही एक्स्ट्रा लाइट लगानी है तो फिर भाई कंपनी क्या कर रही है? कंपनी को कहीं ना कहीं अपडेट करना चाहिए था गाड़ी का। जब गाड़ी अपडेट करी है भाई, लाइट भी तो अपडेट करो, नाइट विजन भी तो अपडेट करो, तभी तो गाड़ी का अपडेटनेस पता लगेगी। नाइट विजन में भाई मैं सीधी से बता रहा हूँ, नाइट विजन में तो भाई ये गाड़ी बहुत कमज़ोर है, एक्स्ट्रा लाइट आपको लगवानी पड़ जाएगी भाई, आपको प्रोजेक्टर लगवाना पड़ जाएगा आगे का, तभी आपकी नाइट विजन जो होगी वो इंप्रूवमेंट होगी। इस लाइट से अच्छा आप सोच रहे होगे कि मैं लॉन्ग राइड पे कर सकता हूँ, भाई इस लाइट पे तो आप लॉन्ग राइड नहीं मार पाओगे, मैं सीधे से बता रहा हूँ। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके इंजन की। तो भाई इंजन में मैं बता देता हूँ, जो नॉर्मल पहले की गाड़ियाँ आती थी क्लासिक, उससे अच्छा आप कंपेयर करते हो इसको, तो भाई ओवरऑल गाड़ी के जो वाइब्रेशन है वो तो भाई पहले वाली क्लासिक से बहुत कम है, जितना पहले वाली गाड़ियों में वाइब्रेशन पता लगती थी। पर अब की गाड़ियों में जो बता दूँ, इसमें जो जे सीरीज़ का इंजन है ना भाई, मैं मैं कंपनी को बार बार ये चीज़ बोल रहा हूँ, अच्छा गाड़ी इंप्रूव कर रहे हो ना तो भाई इंजन अच्छा अपडेट कर रहे हो तो इंजन के साथ साथ और चीज़ें भी तो अपडेट करो भाई। इसमें लगा तो भाई जे सीरीज़ का दिया है इंजन, ठीक है, पर अच्छा आप मान लो अच्छा आपने गाड़ी ले रखी है, ठीक है, आपने आपने गाड़ी ले ली और उसके बाद अच्छा आप लॉन्ग रूट पे निकल गए, या लॉन्ग रूट भी नहीं कह सकते, अच्छा मान लो सौ किलोमीटर की राइड पे भी निकल गए ना भाई, और अच्छा आपने गाड़ी को थोड़ा हाई स्पीड पर भगा लिया, जैसे सौ के अराउंड भगा लिया, तो फिर आपके इंजन से साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा भाई। तो ये कहीं ना कहीं कंपनी की बहुत बड़ी दिक्कत है भाई, इतना थोड़ी ना होता है यार कि अच्छा सौ की स्पीड में भी चला दे रहे हैं तब भी गाड़ी से आवाज़ आने लग जाएगी भाई। दो साल से फेस कर रहा हूँ भाई ये प्रॉब्लम मैं, जब मैंने डिलीवरी ली थी ना गाड़ी की, उस टाइम पर तो मैंने उसको बिल्कुल नहीं भगाया कि नई गाड़ी है, आप लोगों को भी पता होगा नई गाड़ी जल्दी भगाई नहीं जाती है जब तक उसकी पहली या दूसरी सर्विस ना हो जाए। तो दूसरी सर्विस के बाद जब मैंने इस गाड़ी को भगाया ना भाई, जिस दिन गाड़ी भगाई थी ना भाई, उस दिन सौ, एक सौ दस के भगाने के बाद तो भाई वो प्रॉब्लम में जो इंजन का जो साउंड है वो मुझे दो साल से सुनाई दे ही रहा है। मैं कंपनी में भी कई बार क्लेम कर चुका हूँ कि भाई गाड़ी इंजन से इसके आवाज़ आती है, जो royal enfield की जो साउंड है, जो आप लोगों को भी पता होगा, जो इससे पहले की क्लासिक आती थी भाई, उन गाड़ियों में भी आप चेक करना, उन गाड़ियों में भी आती थी। तो भाई अच्छा वही साउंड इस गाड़ी में भी आ रही है, तो फिर अपडेट करने का भाई फ़ायदा क्या है, नाम ही क्यों रखा है भाई reborn. दोस्तों एक बार मैं इसको स्टार्ट करके भी आप लोगों को चेक करा देता हूँ कि इसके इंजन से साउंड किस तरीके का आता है। एक मिनट रुको, मैं स्टार्ट करके आप लोगों को चेक कराता हूँ भाई, फिर आप लोग बताना कि मैं सच बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ। सुनो भाई, आवाज सुनो, ये जो आप आवाज सुन रहे हो किट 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 करके, ये भाई ये अभी तो बहुत कम आ रही है, पर जब आप गाड़ी राइड करोगे ना भाई, इतनी ज़्यादा आती है ना भाई। और अच्छा आपने मार्केट में खड़ी कर रखी है ना गाड़ी तो भाई और ज़्यादा तेज आने लग जाती है, क्योंकि गाड़ी गाड़ी स्टार्ट होती है, थोड़ी सी गर्म क्या होती है, और वहीं कहीं ना कहीं आने लग जाती है आवाज़। तो इंजन के भाई दूसरी प्रॉब्लम की बात करते हैं। पहला जो हमारा पॉइंट था वो साउंड से रिलेटेड था, और दूसरा हम कहेंगे इसका हीटिंग प्रॉब्लम भाई। मतलब ये लगा लो भाई, मैं सुबह अच्छा उठूँगा और उठने के बाद अच्छा मैं दूध लेने के लिए भी जाता हूँ ना गाड़ी से तो भाई अच्छा मतलब मुश्किल से पाँच मीटर पाँच मीटर की राइड पर भी निकलूँगा, दूध लेने की भी जा रहा हूँ भाई, जरा से सुबह भाई गाड़ी स्टार्ट ठंडी होती है एकदम, ठीक है, पाँच मीटर जा रहा हूँ या एक किलोमीटर जा रहा हूँ, वही गाड़ी हीट करने लग जाएगी भाई, इतनी हीट करती है। अभी तो पता है ठंड का मौसम चल रहा है तो इतना ज्यादा पता नहीं लगता है, पर भाई जैसी गर्मियां आ जाएंगी ना भाई, जो ये ये है ना आपका बैंड पाइप भाई इतनी ज्यादा हीट करने लग जाएगा ना, ये पैर जलाने तक की नौबत आ जाती है भाई, इतना गंदा हीट करता है ये। तो ये कहीं ना कहीं भाई कंपनी की बहुत बड़ी दिक्कत है भाई। मानते हैं यार साढ़े तीन सौ सीसी का इंजन है, हीटिंग प्रॉब्लम कॉमन सी बात है भाई, इतना भी नहीं कि आप बस सौ मीटर या दो सौ मीटर भी जा रहे हो भाई, उतने में गाड़ी हीट करने लग जाएगी। गाड़ी भाई स्टार्ट करोगे ना, स्टार्ट करने के बाद पांच मिनट बाद देखोगे इतनी गंदी हीट करने लग जाती है। तो भाई ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी दिक्कत है, हीटिंग प्रॉब्लम हो गया और आपका इंजन का साउंड हो गया। तो भाई अपडेट करने का फायदा ही क्या है। इंजन अच्छा आपने जे सीरीज का लगा दिया भाई, कलर बदल देने से और थोड़ा डिजाइन बदल देने से डेटनेस थोड़ी ना आ जाएगी। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके सस्पेंशन की। भाई कहते हैं कि reborn में जो सस्पेंशन है वो अपडेट है, भाई ये कैसा अपडेट है मुझे ये बताओ आप। मैं जब भी इस गाड़ी को चलाता हूँ, गड्ढे में जाती है ना भाई गाड़ी, या हल्का सा भी गड्ढा होगा ना भाई, तुरंत आवाज आती है भाई, पता नहीं यहाँ से इतने से पार्ट में कहीं ना कहीं आवाज आती है कट से। भाई मैं ये गाड़ी लेने के बाद ना, मतलब जब ली थी, डिलीवरी लेने के बाद भी वही सेम प्रॉब्लम जैसे मैंने आपको बताया भी कि हाई स्पीड करने के बाद इंजन से साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। तो भाई ये भी कहीं ना कहीं वही दिक्कत है। जब से गाड़ी ले रखी है भाई तब से इसके सस्पेंशन में ऐसी आवाज है, जैसे आप गड्ढे पे चलाओगे तो कहीं ना कहीं कट से आवाज आएगी। ये प्रॉब्लम भी मैंने कई बार कंपनी में कंप्लेन कर रखी है कि भाई इसके सस्पेंशन से कहीं ना कहीं आवाज आती है, पर कंपनी वाले कहते हैं भाई कोई जब वो चला के देखते हैं तो वो कहते हैं भाई बिल्कुल आवाज नहीं आ रही, पर भाई जब मैं चला के देखता हूँ तो भाई सीधी सी बात है यार आवाज आती है, ज्यादा तो नहीं पर हल्की सी महसूस होती है भाई। नॉर्मल से आवाज इतना साउंड तेज होता है कि मेरे ईयर्स में आ जाता है कि हाँ कट से गाड़ी में आवाज आई है। तो भाई ये मुझे पता नहीं लग रहा है कि गाड़ी में मेरी गाड़ी में दिक्कत है, मेरी गाड़ी की मैन्युफैक्चरिंग बेकार है या भाई कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग बेकार है, ये मुझे नहीं पता भाई। अब तो दोस्तों ओवरऑल review की बात करूं तो भाई सबसे बेस्ट पॉइंट जो है ना इसका, वो सिटिंग पोजीशन है भाई। कंफर्टेबल भाई इतनी ज्यादा है ना ये गाड़ी। अच्छा आप कंफर्टेबल देख रहे हो ना भाई, तभी आप लोगों ने देखा भी होगा ये गाड़ी ज्यादातर वही लोग लेना पसंद करते हैं जो अडल्ट होते हैं, क्योंकि भाई उन लोगों को चाहिए कंफर्टेबल, उन लोगों को स्पीड से कोई मतलब नहीं होता है। पर भाई जो आजकल की जो जनरेशन है ना, उनको चाहिए भाई स्पीड। तो भाई अच्छा स्पीड के मतलब से ये गाड़ी देख रहे हो ना भाई, तो मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। अच्छा आप कंफर्टेबल के हिसाब से देख रहे हो, आप लोग सोच रहे हो भाई royal Enfield का जो लुक है भाई, जो लुक है वो तो भाई लुक है, उस पर तो कोई डिनाई नहीं कर सकते। जिसको लुक पसंद है वो तो भाई लेगा ही लेगा। पर मैं कहीं ना कहीं आपको ये चीज कहना चाह रहा हूँ, अच्छा आप कुछ सोच के ले रहे हो ना गाड़ी, जैसे स्पीड हो गया तो भाई मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। अच्छा आप इसके लुक्स और इसका जो कंफर्ट है ये चीज आप देख के अच्छा ये गाड़ी ले रहे हो तो भाई एक नंबर है गाड़ी, एक नंबर है कंफर्टेबल के मामले में। इससे ज्यादा अभी तक मैंने इतनी गाड़ियां चला के देखी हैं, पर अभी तक मुझे इसके जितना कंफर्टेबल गाड़ी आज तक मुझे नहीं मिली है। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये वीडियो इतना शेयर करो कि ये वीडियो कंपनी तक पहुंचे और कंपनी वाले इन सब चीजों पे ध्यान दें, जिससे कि आने वाले टाइम में जितनी भी गाड़ी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उन सारी गाड़ियों पे वो लोग ध्यान दें कि हाँ ये पॉइंट हमें ध्यान रखने हैं, जिससे कि आने वाले टाइम में जितने भी अपने बुलेट लवर हैं और जो बुलेट लेने वाले हैं, ये क्लासिक लेने वाले हैं, जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं वही प्रॉब्लम वो लोग भी फेस ना करें भाई। तो इसलिए ये वीडियो को भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। तो दोस्तों अच्छा ये प्रॉब्लम आप लोग भी फेस कर रहे हो, जितने प्रॉब्लम मैंने बताई है इनमें से कोई सी भी प्रॉब्लम आपको भी फेस करनी पड़ रही है भाई तो मुझे कमेंट करके बताओ। और भाई अच्छा वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक का बटन दबा देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो गाइस ऐसे मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तो अब मिलते हैं गाइस अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, सी यू सून।